आ, इस पर मैं रोहन आपका रिएक्शन चाहता हूं। देखिए बीजेपी तो यह इस पर रिएक्शन बीजेपी का आएगा तो यही आएगा कि स्वाभाविक है कि हारने वाले अखिलेश यादव अब ईवीएम का रोना रोएंगे, लेकिन जो तस्वीर स्वामी प्रसाद मौर्य ने दिखाई, कई बार लोग कहते हैं कि भाई रिजर्व जो होती हैं ईवीएम मशीनें वो जा रही होती हैं, आम लोगों को लगता है कि ये तो वोटों वाली ईवीएम है।
नहीं नहीं बिल्कुल, देखिए ये तो 2014, 17, 19 के हर चुनाव में, 14 के बाद खासकर हर चुनाव में ये मुद्दा बार बार आता है सामने और लक्षण जो होते हैं वो इसीलिए हैं क्योंकि कहीं ना कहीं एक एक्सेप्टेंस को, हार को छुपाने के लिए वो बोला जाता है, बीजेपी ये कहती है। बट मुझे ओवरऑल कहीं पे कोई मजबूत एविडेंस तो अभी तक कोई नज़र नहीं आया पिछले सत्रह के चुनाव में या उन्नीस के चुनाव में, यूपी का अगर कहूँ या लोकसभा का कहूँ और अठारह के राजस्थान में, स्टेट्स तो महाराष्ट्र में भी बीजेपी हारी है, छत्तीसगढ़ में भी, झारखंड में भी और मध्य प्रदेश में भी, हालांकि सरकार बाद में बनी, पर ईवीएम को लेके टैम्परिंग एविडेंस हो, मुझे कहीं पे भी कोई एविडेंस नहीं, कोई प्रमाण उसका अभी तक साबित नहीं हो पाया। ये ज़रूर है कि ईवीएम बाद में जो रिजर्व होते हैं, जो वीडियोस हमने देखे, वो रिजर्व ईवीएम तो हर जगह जाते ही जाते हैं और स्ट्रॉन्ग रूम की तो ये क्राइटेरिया ही रहा है कि जो रिजर्व ईवीएम्स होते हैं उसकी मूवमेंट चुनाव के पूरे होने के बाद में ही उनको ट्रांसफर किया जाता है स्ट्रॉन्ग रूम से लेके जहाँ पे उनको रखा जाता है।
नहीं, इल्जाम इल्जाम ये है, अब ये ईवीएम मशीनें कौन सी थी जो स्वामी प्रसाद मौर्य दिखा रहे हैं तो नहीं कहा जा सकता। इल्जाम ये होता है कि उनको जहां लगता है कि भाई इस बूथ पर वोट हमारे खिलाफ पड़े हैं, यहाँ यहाँ हमारे विरोधी को ज्यादा वोट पड़े हैं, तो वहां की मशीनें गायब कर दो।
बिल्कुल
मशीनों मशीनों को मशीनों को मशीनों में वोट बदलना नहीं है, मशीनें गायब करनी है, ये इल्जाम है।
नहीं, वही वही, लेकिन जो ये एविडेंस है कि स्ट्रॉन्ग रूम जो है वो तो शुरू से, जिस दिन इलेक्शन वहाँ पे हो जाता है उसके बाद तो वहाँ पे लॉक लग जाता है और और अपोजिशन पार्टीज तो जिस तरीके के आज दोपहर को भी एविडेंसेस आए हैं, बाइनोकुलर लेके ट्रैक्टर पे खड़ा करके, जीप्स पे खड़ा करके कैमरा लगा दिए गए हैं, तो स्ट्रॉन्ग रूम जब एक बार लॉक हो जाए उसके बाद तो वहाँ से ट्रांसफर होना बहुत मुश्किल है। और कोई भी चीज़ को, चाहे वो ईवीएम हो या कोई भी मशीनरी हो, उसको उसको लेके, और आफ्टर ऑल ईवीएम अगर वहाँ से निकल रही है, मूवमेंट हो रही है, तो ऑफिसर्स हैं, पुलिस है, तो वो बताने के लिए।
ठीक है, ठीक है,
और उसमें एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि अगर किसी भी बूथ का ईवीएम अगर जा रहा है तो वहां जब काउंटिंग रुकी जाती है तो पा, हर पार्टी के वहां पोलिंग एजेंट रहते हैं और प्रिसाइडिंग ऑफिसर के सामने उसमें मोहर, मोहर लगाई जाती है।
हम्म,
तो अगर ईवीएम गायब हो गई तो इस ईवीएम की तो काउंटिंग होगी उस दिन।
पोलिंग बूथ से ईवीएम निकलती है तो तो पार्टी वाले साथ साथ चलते हैं, स्ट्रांग रूम के बाहर पहरा देते हैं।
वो वो, वो हाँ नहीं नहीं वहां उनके उनके सामने मोहर लगती है कितनी पोलिंग हुई, बारह सौ में ग्यारह सौ बत्तीस वोट पोल हुआ। अब जिस दिन काउंटिंग होगी उस दिन उस बूथ से बारह सौ में ग्यारह सौ बत्तीस वोटिंग काउंट होगा, साइन भी होता है।
और पोलिंग एजेंट के साइन भी होते हैं इस स्लिप पर, तो अगर इस
तो ये बहुत
नहीं नहीं,
स्लिप पे
बचकाना है, मतलब मुझे नहीं लगता
मतलब स्ट्रांग रूम स्ट्रांग रूम में पहुंचने के बाद और
कोई साइन नहीं है तो फिर ये ईवीएम किस काम की?
ईवीएम गायब करना।
स्ट्रांग रूम में पहुंचने तक और स्ट्रांग रूम से निकलने के बाद काउंटिंग सेंटर तक आने तक ये पब्लिक गेज में होती है, सारी पार्टियां इस पर नजर रखती हैं। ऐसे में यह कहना कि, कि, कि ईवीएम जो है वो गायब कर ली जाए और उसमें गड़बड़ कर ली जाए।
पोलिंग एजेंट एक बार जब पोलिंग एजेंट ईवीएम जब चला गया तो फिर वो जो इलेक्शन कमीशन के वो लोग ले जाते,
चलिए ठीक है, अब ये इल्जाम लगाने वाले जितने किरदार अभी इस वक्त हमने आपको सुनाए हैं, आज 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 इंटरेस्टिंगली इन सबका EXIT पोल हमारे पास है।
अब उतना संभव नहीं लगता कोई ईवीएम गायब कर दे।
अब पसंद ना आए किसी को अलग बात है, मैं दिखा देता हूं आपको। जैसे कि ये शिवपुर की सीट है, यहाँ शिवपुर से अरविंद राजभर, ओम प्रकाश राजभर के बेटे चुनाव लड़ रहे हैं। खुद ऊपर जहूराबाद से पिता ओम प्रकाश राजभर चुनाव लड़ रहे हैं और इनके इनके बारे में हम आपको बताएंगे और साथ ही आपको बताएंगे फाजिल नगर की सीट के बारे में भी, जहां से स्वामी प्रसाद मौर्य चुनाव लड़ रहे हैं अपनी ट्रेडिशनल सीट बदलकर छोड़कर। ऐसा क्यों करना पड़ा, क्या उसका फायदा या नुकसान उनको हुआ, ये उनका दिख जाएगा कि इनको ईवीएम की बात करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं, दो एक सीटें और ले लेते हैं, फिर फिर आगे चर्चा करें। कन्नौज की बात करते हैं। कन्नौज संसदीय के हिसाब से देखें तो सपा के लिए बड़ी मुफीद सीट मानी जाती रही थी पहले तक, जब तक उनसे छीन नहीं ली गई। इस बार बीजेपी ने असीम अरुण, कानपुर शहर के पुलिस कमिश्नर हुआ करते थे, उनसे उनको वीआरएस दिला करके उनको पार्टी ज्वाइन करा के चुनाव लड़ाया है और अनिल कुमार सपा के सामने इनके साथ हैं। कांटे की टक्कर लेकिन ये दिखाई दे रही है। अब इनके साथ तो ये बड़ा गलत हो जाएगा, आप बड़ा गलत कर रहे हैं उनको। एक तो वीआरएस दिलाया और पहला चुनाव लड़ाया, वो भी हराया अगर कांटे की टक्कर में आपने।
नहीं
शशि जी,
देखिए, ये ये बीजेपी के लिए इतनी आसान सीट नहीं है। पिछले बार जब बीजेपी की प्रचंड लहर थी तो भी बीजेपी ये सीट हार गई थी। और यहाँ पर जो सब मुश्किल सीट है, और यहाँ के जो सपा के एमएलए और लोकल एमएलए हैं वो भी गांव में रहते हैं।
ये ट्रेडिशनली मुश्किल सीट है, ठीक है।
और असीम अरुण जी जब यहाँ आए, ठीक है कमिश्नर रहे थे कानपुर के, लेकिन इस विधानसभा में अगर देखा जाए तो जितनी इस विधानसभा को नहीं समझते उसे अनिल कुमार समझते हैं।
चलिए अच्छा ठीक ठीक आगे बढ़ते हैं क्योंकि अभी समय कम रह गया, सीटें ज्यादा हैं। तो असीम अरुण की सीट थोड़ी मुश्किल में दिखाई दे रही है। हमारे विशेषज्ञ बता, विश्लेषक बता रहे हैं कि ये हमेशा से बीजेपी के लिए मुश्किल सीट रही है। जसवंत नगर की सीट यानी चाचा शिवपाल यादव की सीट, विवेक शाह के उनके सामने थे, लेकिन कोई दिक्कत ऐसी उनको पेश आएगी ऐसा नहीं लगता। शिवपाल यादव जो है अपनी सीट निकाल लेंगे। इस पर एक हमारे कोई साथी रिपोर्टर वहां गए थे, उनका मैं स्टेटमेंट देख रहा था, उन्होंने कहा था कि इनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में शिवपाल यादव पर लोग इस कदर भरोसा करते हैं कि अगर पूरा परिवार भाजपा को वोट करता हो या मोदी जी को वोट करता हो लोकसभा के चुनाव में, विधानसभा के चुनाव में, वो परिवार इनको वोट करेगा। और उसकी वजह इनका लोकल कनेक्ट लोगों ने बताया कि लोगों के बीच बड़े पॉपुलर हैं, लोगों के काम बड़ी आसानी से कराते हैं। तो ये जो है जसवंत नगर में शिवपाल यादव की ताकत है और उसके हिसाब से ही शायद ये नतीजा आपको दिखाई दे रहा है। तो एक बार टैली आप देख लीजिए, अब कुछ सीटें बाकी हैं, लेकिन इस इस EXIT POL में जो हमने बड़ी सीटों का जिक्र आपके सामने किया है उसमें अभी कोई बड़ा पेड़ गिरता हुआ जो है दिखाई नहीं दिया। एक दो एक दो मंत्री जो है, हो सकता है एक मंत्री कुछ मुश्किल में जरूर दिखाई दे रहे हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में।
इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।